दोस्तों, रैम एंड रोम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन साथ ही ये एक ऐसा टॉपिक है जो आपको बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज करता है। जहाँ पे रैम तो फिर भी आपको क्लियर हो जाएगा, लेकिन रोम को लेके कहीं ना कहीं जो किताबी ज्ञान दिया हुआ है उसको लेके थोड़ा बहुत कंफ्यूजन बना ही रहता है। तो आज की इस वीडियो में हम बिल्कुल आसान भाषा और आसान एग्जाम्पल से इस टॉपिक को क्लियर करेंगे एंड I am sure कि इस वीडियो को देखने के बाद ये जो टॉपिक है ये आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अब सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं रैम की। रैम का मतलब होता है random access memory. Random access memory. Memory क्या है यहाँ पे? देखो, मेमोरी इन द सेंस कि जितने भी सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर मोबाइल में होते हैं, जैसे कंप्यूटर का एग्जांपल लेते हैं कि जैसे टाइपिंग मास्टर हो गया, या फिर मैं बात करूँ यहाँ पे क्रोम हो गया, या वीएलसी मीडिया प्लेयर हो गया, या सपोज शेयरिट हो गया, कोई भी सॉफ्टवेयर, तो वो जो सॉफ्टवेयर जो लोड लेते हैं, एक्सेस होते हैं, चलते हैं, उनके लिए उन्हें एक प्लेटफॉर्म चाहिए होता है, और वो जो प्लेटफॉर्म होता है वो होता है रैम। तो रैम क्या करता है, इन सॉफ्टवेयर को चलने के लिए जो ताकत चाहिए, जो यहाँ पे सपोर्ट चाहिए, वो रैम देता है। अगर आपके सिस्टम में रैम नहीं है तो इनमें से कोई भी सॉफ्टवेयर, कोई भी यहाँ पे जो प्रोग्राम है वो ऑपरेट नहीं होता। दूसरा एग्जाम्पल अगर मैं रैम का आपको दूं तो आपने एक चीज नोटिस की होगी कि जो पुराने टाइम के मोबाइल फोन थे, जहाँ पे एक जीबी तक आपको रैम मिलता था या आठ सौ बारह एम बी मिलता था, या फिर मैं बात करूँ दो जीबी रैम की, तो अगर उस मोबाइल में अगर आप तीन से चार गेम चला रहे हो या फिर ज़्यादा सॉफ्टवेयर चला रहे हो तो क्या होता था, आपका जो फ़ोन है वो हैंग होना स्टार्ट कर देता था। ऐसा क्यों? क्योंकि जो फ़ोन है, अब जो आपका रैम है वो है दो जीबी, और जो सॉफ्टवेयर, जो प्रोग्राम्स आप चला रहे हो उनका लोडिंग दो जीबी तक हो गया, दो जीबी से ऊपर हो गया, तो क्या होगा, रैम पे प्रेशर पड़ेगा, रैम उतनी ज़्यादा लोडिंग कर ही नहीं पाएगा क्योंकि उसकी कैपेसिटी कितनी है, दो जीबी की, और लोडिंग कितना हो रहा है, दो जीबी से ज्यादा। तो उस कंडीशन में ही आपका फोन हैंग होना स्टार्ट हो जाता था या फिर आपका सिस्टम हैंग होना स्टार्ट हो जाता था। पहली चीज कि रैम करता क्या है, जितने भी सॉफ्टवेयर है उनको लोड लेने का जो काम है वो रैम करता है। दूसरी चीज जो यहाँ पे रैम के डेफिनेशन में आपको मिलती है, जो रैम होता है वो Volatile Memory होता है। Volatile इन द सेंस कि ये एक टेम्पररी मेमोरी होती है। एक एग्जाम्पल करना, आप प्रैक्टिकल करना कि आप अपने कंप्यूटर में एक फोल्डर ओपन कर लो, आप कोई सा भी सॉफ्टवेयर ओपन कर लो एंड कोई भी एक दो फाइल जो भी है, डॉक फाइल हो गई या कोई भी, आप खोल लो। उसे खोलने के बाद आप अपने सिस्टम को सीधा शटडाउन कर दो। अब जब आप उसे शटडाउन करोगे, शटडाउन होने से पहले वो सारे के सारे जो फाइल, सॉफ्टवेयर वो सब खुला हुआ है, लेकिन जैसे आप उसे बंद करते हो और दोबारा आप उसे स्टार्ट करोगे तो उनमें से एक भी फाइल आपको वहां पे नहीं मिलेगी, क्योंकि वो सारे सॉफ्टवेयर, सारे फाइल किसके भी आप पे चले थे, रैम के भी आप पे। अब जब आपका सिस्टम बंद हुआ, जो टेम्पररी मेमोरी थी वो टेम्पररी के हिसाब से बंद हो गई, और जब दोबारा स्टार्ट हुआ तो वो शुरू से स्टार्ट हुआ और जितने भी सॉफ्टवेयर चल रहे थे वो सब के सब बंद हो गए। तो इसलिए इसको Volatile Memory बोला जाता है, टेम्पररी मेमोरी, कि जब तक आपका सिस्टम चल रहा है, जब तक लोडिंग चल रही है, तब तक वो सारी फाइल चलेगी, लोडिंग खत्म, फाइल बंद।
क्लियर हो गया। अब बात करते हैं रोम की। रोम का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी। ध्यान देना आप, रीड ओनली मेमोरी। अब ये जो रोम होता है ये आपके सीपीयू में कुछ इस तरीके से होता है जो इनबिल्ट होता है। अब इस रोम में होता क्या है, क्या ऐसी मेमोरी होती है जो जिसको सिर्फ आप रीड कर सकते हो, बदल नहीं सकते। एक चीज तो क्लियर है, रीड ओनली मेमोरी यानी इस मेमोरी को, इस डेटा को सिर्फ आप रीड कर सकते हो, आप इसको बदल नहीं सकते। ये प्री डिफाइंड होता है, जो भी आपका सिस्टम जब आप लेते हो तो उसमें पहले से ही इनबिल्ट होता है। अब यहाँ पे इसका क्या काम है, कंप्यूटर में क्या काम है इसका। देखो, आप सिस्टम ऑन करते हो तो उसके लिए भी कोई कमांड वहां पे सिस्टम में पहले से होगी। आप सिस्टम रीस्टार्ट करते हो उसके लिए भी कोई कमांड पहले से वहां पे होगी। आपके जितने जो भी कंपोनेंट है, जैसे कि आपने यहाँ पे अपना फोन प्लग किया डेटा केबल की मदद से, या आपने पेन ड्राइव वहां पे प्लग किया, तो ये जो डेटा है वो सारी जो कोडिंग हो रही है वो सब प्री डिफाइंड है, जो कि रीड ओनली मेमोरी में स्टोर होती है। तो जितना भी आपका कंप्यूटर कैसे स्टार्ट होगा, इस बटन को दबाने से रीस्टार्ट होगा, इन सब की जो कोडिंग है ये ऑलरेडी प्री डिफाइन होती है, जो कि रीड ओनली मेमोरी में होती है और इसे आप बदल नहीं सकते। सिर्फ ये जो चीज़ है ऑलरेडी हो चुकी है और उसको सिर्फ आप यूज कर पाओगे। तो ये होता है read only memory. I hope कि क्लियर हो गया। और ये होती है आपकी Non Volatile यानी कि परमानेंट मेमोरी। जैसे आपने देखा कि आप भाई सिस्टम 10 बार बंद करो, 20 बार बंद करो, कंप्यूटर उसी बटन से ऑन होगा, उसी बटन से रीस्टार्ट होगा। आप डेटा केबल वहां पे इंसर्ट करोगे, कीबोर्ड अटैच करोगे, कुछ भी करोगे, वो सारा का सारा प्री डिफाइन है, इसलिए उसको बोलते हैं रीड ओनली मेमोरी, जिसको आप बदल नहीं सकते। That is why RAM is the volatile memory and ROM is the non volatile memory. I hope कि क्लियर हो गया होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Thank you.